Hello guys, आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी एक और नई रेसिपी। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी pizza without oven. इसके इंग्रेडिएंट आप नोट कर लें। सबसे पहले हम लेंगे chicken boneless, mozzarella cheese, cheddar cheese. मैंने एडम वालों की यूज़ की है, लेकिन आपको जो भी ब्रांड आपको अच्छा लगता है आप उसकी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से लहसुन अदरक की पेस्ट आधा चम्मच, आधा चम्मच चिकन पाउडर, थोड़ा सा धनिया। इसी तरीके से शिमला मिर्च एक अदद मैंने ली है और इसको स्क्वायर शेप में मैंने काट लिया है, आप देख सकते हैं। एक अदद छोटी प्याज, ऑलिव, ग्रीन ऑलिव मैंने ले लिए हैं, आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा, लाल मिर्च और नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च और हस्बे ज़रूरत नमक है। इसी तरीके से कटर मिर्च आधा चम्मच हमने ली है। और गाइस मैं आपको बताती चलूँ कि डो मैंने सबसे पहले तैयार कर ली थी। डो को मैंने गूंद लिया था, उसको एक एयर टाइट बॉक्स के अंदर मैंने इस तरीके से बंद कर दिया था। एक घंटे के लिए मैंने रख दी थी।
Dear viewers, how to make pizza dough की रेसिपी ऑलरेडी चैनल पर मौजूद है। अगर यहाँ पर मज़ीद ऐड की जाती तो वीडियो लंबी हो जाती। सो आपकी कन्वीनियंस के लिए pizza dough की रेसिपी का कार्ड भी यहाँ पर शो कर देती हूँ और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप चैनल पर वो वीडियो देख सकते हैं।
गाइस अब आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने पैन में ऑयल डाल दिया। ऑयल डालने के साथ ही साथ ही मैंने चिकन भी इसमें डाल दूंगी, बोनलेस जो चिकन है वो भी डाल दूंगी। अदरक लहसुन का पेस्ट। गाइस अब आप देख सकते हैं कि हमने चिकन को अदरक लहसुन के साथ फ्राई कर लिया है। अब इसी के साथ मैं इसमें चिकन पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच कटर मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्च और हस्बे ज़रूरत नमक वो भी डाल दूँगी। इसी के साथ भुना हुआ ज़ीरा वो भी डाल दूँगी। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। गाइस अब आप देख सकते हैं कि चिकन कितने अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है। आपको मैं बता चुकी हूँ कि डो मैंने पहले तैयार कर ली थी। एक कप मैदा, उसके अंदर एक चम्मच इंस्टेंट ईस्ट, नमक, इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छे तरीके से गूंद लिया और एक चम्मच ऑयल, इनको गूंद लिया। गूंदने के बाद मैंने इसको एक घंटे के लिए रख दिया और ये हमारी डो जो कि तैयार हो चुकी है। अब इसकी मैं आपको रोटी बना के दिखाती हूँ किस तरीके से रोटी बनानी है। देखिए इस तरीके से मैंने रोटी को बना लिया है। अब इस इसके इसके ऊपर हम फोक के साथ इस तरीके से सुराख करेंगे।
ताकि हमारा pizza ज़्यादा फूले ना। अब देखिए हमने इस तरीके से छेद कर लिए हैं pizza के अंदर सारे फोक की मदद से। अब हम सबसे पहले pizza सॉस डालेंगे और इसको चम्मच की मदद से फैला लेंगे। अब हम चिकन जो कि हमने तैयार कर लिया था इसके ऊपर इसकी टॉपिंग टॉपिंग करेंगे। अब इसी के साथ हम शिमला मिर्च, इसी के साथ प्याज, इसी के साथ ग्रीन ऑलिव। अब इसको मैं तीस से पैंतालीस मिनट के लिए मैं इसको बेक होने के लिए रख दूंगी, लेकिन मैं इसको ओवन में बेक होने के लिए नहीं, मैंने आपको कहा था मैं आपको आज without oven सिखाऊंगी, इसलिए मैं अब आपको एक पतीले के अंदर मैं बना रही हूँ, वो मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से हमने इसको रखना है। अब देखिए इस तरीके से मैंने चिकन की टॉपिंग कर ली है। अब इसी के साथ मैं इसमें चेडर चीज़, mozzarella चीज़ दोनों हम ऐड कर देंगे अच्छे तरीके से। अब आप देख सकते हैं कि मैंने pizza को पैन में रख दिया है। अब मैंने इसको ऊपर से कवर कर दूंगी, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि मैंने पतीले में ना तो नमक ना तो रेत यूज़ की, बल्कि सिर्फ इसके नीचे स्टैंड रख दिया और उसके ऊपर pizza वाले ट्रे को। अब इसको मैं कवर कर दूंगी और तीस से पैंतालीस मिनट के लिए मैं इसको बेक होने के लिए रख। गाइस अब आप देख सकते हैं कि हमारा मज़ेदार सा pizza जो कि तैयार हो चुका है। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट ज़रूर करिएगा और हमें बताइएगा कि आज की रेसिपी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.